हेलो गाइस, मैं खुशरू आपका स्वागत करती हूं the news talk channel में। रिया चक्रवर्ती से जुड़ी हुई अपडेट हमारे पास आई है, जहां पर ये चीज बताई जा रही है कि दिन में खाने में रिया चक्रवर्ती को आखिरकार क्या मिला है और उसी के साथ रिया चक्रवर्ती की दूसरी रात जेल में कैसे बीती है, पूरी डिटेल बाहर आ चुकी है। तो चलिए हम आपको बताते हैं रिया चक्रवर्ती से जुड़ी हुई ये अपडेट। पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए, इस वीडियो को Like कीजिए, शेयर कीजिए। तो रिया चक्रवर्ती जो कि इस केस में धंसती हुई जा रही है, आखिरकार उनको ड्रग्स एंगल में अभी हिरासत में लिया गया है। 14 दिन के लिए उनको जेल में भेजा गया है, जहां पर उनकी पूरी सुरक्षा का भी इंतजाम किया गया है। उनको बाकी कैदियों के साथ नहीं रखा गया है, उनको अलग सेल में रखा गया है, जहां पर उनको पिल्लो, जहां पर उनको चटाई और उनको बेडशीट भी दी गई है। हालांकि वहां पर पूरी सुरक्षा का ध्यान भी रखा गया है। और उसी के साथ साथ रिया चक्रवर्ती जो है 22 सितंबर को अभी इस जो कि जेल है वहां से बाहर निकलेगी। पर रिया चक्रवर्ती के जो वकील है उन्होंने कल ही अभी बेल याचिका जो है वो दायर की है। उसका अभी कोर्ट से आज जो रिपोर्ट्स है वो आनी बाकी है कि क्या रिया चक्रवर्ती को ये बेल मिल पाएगी या नहीं, क्योंकि रिया चक्रवर्ती के वकील ने पहले ही बेल के लिए एप्लीकेशन डाल दी थी, पर वहां पर वो एप्लीकेशन जो है वो खारिज कर दी गई थी। और उसी के साथ अभी ये चीज बताई जा रही है कि रिया चक्रवर्ती की अगर हम लोग रिपोर्ट्स की माने तो रिया चक्रवर्ती की दूसरी रात आखिरकार जेल में कैसे बीती है। बताया जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती ने सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में पोहा और चाय पी है और उसी के साथ उन्होंने लंच भी किया है। लंच में उन्होंने रोटी, सब्जी, दाल और आलू की सब्जी खाई है और फिर उसके साथ ही उन्होंने मेस में रात को डिनर भी किया है। और उसी के साथ जितनी भी बातें हैं वहां पर की जा रही हैं, रिया चक्रवर्ती आराम से है वहां पर फिर भी उनके जो वकील हैं उनको लगातार बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो वहां पर ठीक से नहीं रह पा रही हैं। और आप लोगों को तो पता ही है कि कौन जेल में ठीक से रह पाएगा। हालांकि ये प्रॉपरली वैसे वाली जेल नहीं है जो कि जेलें होती हैं, और उनको अकेले सेल में रखा गया है जहां पर चार दीवारी है और वहां पर एक सिर्फ डोर है जो सलाखों का है और उसके अंदर भी उनको प्रॉपरली फैसिलिटीज दी गई है। तो I hope guys आप लोग को जानकारी हमारी तरफ से अपडेटेड लगी होगी। 22 सितंबर तक ये न्याय हिरासत में भेजी गई है रिया चक्रवर्ती को। तो क्या आप लोगों को लगता है कि रिया चक्रवर्ती को आज बेल मिल जानी चाहिए कोर्ट से? क्या ये फैसला आप सुनना चाहते हैं, या आपको लगता है कि और भी जो 14 दिन है जो कि उसमें से 2 दिन निकल चुके हैं, क्योंकि पहले जो कि वो एनसीबी के जब ऑफिस गई थी तब उस दौरान ही वो सैटरडे या कुछ था, इसीलिए वो जेल में शिफ्ट नहीं की जा सकती थी, रात का टाइम हो चुका था, इसीलिए उनको एनसीबी के ही लॉकअप में रात गुजारनी पड़ी थी। अगले दिन उनको फिर जेल में शिफ्ट कर दिया गया था। तो आपका क्या विचार है, क्या अभी रिया चक्रवर्ती को जो उन्होंने अभी बेल याचिका डाली है कोर्ट में, क्या कोर्ट को वो एक्सेप्ट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? आप ही बताइए कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाजत, बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।